हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Vikasgahlyan, मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम आपके लिए कोर्टेवा एग्री साइंस की बेस लाइन से जुड़ी जानकारी लेकर आए, किस प्रकार से यह काम करती है, क्या इसके अंदर टेक्निकल, कौन कौन सी फसल के अंदर आप इसे यूज़ कर सकते हो और कौन कौन सी फंगस पर ये कंट्रोल करती है। तो इन सभी से जुड़ी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना ना भूलें और साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको नई वीडियो के अपडेट आपको तुरंत मिलती रहे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए जो बेस लाइन है वो कोर्टेवा एग्री साइंस के द्वारा बनाया गया है और इसके अंदर जो टेक्निकल है वो थाइफ्लूजामाइड चौबीस परसेंट ऐसी फॉर्म के अंदर में देखने को मिलता है। देखिए बात करते हैं इसकी। देखिए एक सिस्टमेटिक फंगिसाइड होती है जो जो मानी जो सिस्टमेटिक तरीके से अपने सिस्टमेटिक तरीके से काम करती है। अब बात करते हैं ये मुख्य रूप से जो इस इस फसल को धान, टमाटर और आलू के अंदर इसको यूज़ किया जाता है। ज़रूरी नहीं आप इन्हीं फसलों के अंदर आप यूज़ कर सकते हो। देखिए आप इसे मिर्च वगैरह की जैसी फसलों में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। मुख्य रूप से काम होता है इसका। देखिए धान के अंदर जो सीड ब्लास्ट होती है, सीड ब्लास्ट को मुख्य रूप से कंट्रोल करने का काम करता है। सीड ब्लास्ट के लिए सबसे अच्छी और रामबाण दवाई इसी को माना जाता है क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत ही शानदार है। अब बात करते हैं इसकी एक एकड़ की डोज की। देखिए जो इसकी एक एकड़ की डोज है वो लगभग आपको डेढ़ सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से आपको यूज करनी होगी। पानी की मात्रा बोलें तो ढाई सौ से लेकर तीन सौ एम एल, तीन सौ लीटर पानी, ढाई सौ से लेकर तीन सौ लीटर पानी आप पर एकड़ के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। इसी प्रकार देखिए टमाटर के अंदर जो अर्ली ब्लाइट आती है उसके अंदर आप इसको प्रयोग कर सकते हो। उसके अंदर 120 से लेकर डेढ़ सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से आप इसको दवाई का यूज़ करना होगा। पानी की मात्रा है वो लगभग 200 से लेकर ढाई सौ लीटर पानी आप एक एकड़ के अंदर आप यूज़ कर सकते हो। टंकी की बात करें तो टंकी के अंदर पंद्रह पंद्रह लीटर की टंकी होती है, उसके अंदर पंद्रह लीटर पंद्रह एम एल आप दवाई का यूज़ कर सकते हो। अगर आप इसको यूज़ करते हो तो उस समय सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर का आप प्रयोग करते हो तो और भी अच्छा इसका रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। इसलिए आप सिलिकॉन स्टिकर का इसके साथ में जरूर प्रयोग करें। टमाटर के अंदर जो ब्लैक स्क्रब आती है उसको सीड ट्रीटमेंट के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। ब्लैक स्क्रब आती है उसके सीड ट्रीटमेंट के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसके अंदर काफ़ी शानदार रिजल्ट इसका हमें देखने को मिलता है। इसके लिए आपको दस के जी दस के जी जो आलू होता है उसके लिए ढाई एम एल आपको इस दवाई का यूज़ करना होगा। ये सीड ट्रीटमेंट के लिए आलू के अंदर यूज़ किया जाता है क्योंकि आलू जो ब्लैक स्क्रब है ब्लैक स्क्रब है वो आलू के अंदर बहुत ही घातक बीमारी होती है जिसके लिए जिसका ये नियंत्रण कर देती है बीज उपचार के द्वारा। देखिए बात करते हैं ये एक ग्रीन लेवल के अंदर हमें देखने को मिलती है जो कि इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी सेफ है और इन्वायरमेंट को ये इन्वायरमेंट को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाती है। बात करते हैं इसकी एक एकड़ की डोज की। देखिए जो एक एकड़ की डोज है लगभग सभी के अंदर डेढ़ सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से यूज़ की जाती है। कभी कभी एक सौ बीस एम एल भी पर एकड़ के हिसाब से इसको यूज किया जा सकता है। धान के अंदर डेढ़ सौ से लेकर एक सौ अस्सी एम एल पर एकड़ के हिसाब से यूज किया जा सकता है। बात करते हैं खर्चे की। देखिए जो एक एकड़ का जो खर्चा आता है वो लगभग छः सौ रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से खर्चा आता है और इसका काफ़ी रिजल्ट, इसका काफ़ी अच्छा शानदार रिजल्ट है। आप इसका खेत के अंदर लगभग दो बार अपना धान के अंदर स्प्रे कर सकते हो क्योंकि सीड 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 जब सीड ब्लाइट आता है तो उसके लिए काफ़ी अच्छा नियंत्रण ये दिखाती है। देखिए, जब सीड ब्लाइट आता है उस समय आप, आप अपने खेत का पानी सुखाकर इसका स्प्रे कर सकते हैं। और बात करते हैं बात करते हैं इसकी खूबी की। देखिए, जो ये दवाई है, जब आपके खेत के अंदर सीड ट्रीटमेंट पे आने से पहले आप इसका प्रयोग कर देते हो तो सीड ट्रीटमेंट आने के बाद में भी अपना प्रभाव दिखाता है, यानी उसको कंट्रोल करने का ये काम करता है। अगर आ जाती है, आने के बाद में इसका आने के बाद में भी अगर इसका स्प्रे करते हैं तो ये उसको भी कंट्रोल करने का ये काम करती है। यानी बात करें तो ये एक प्रिवेंटिव और क्रिएटिव फंगिसाइड है, जो कि जो कि फंगस के आने से पहले भी काम करती है और आने के बाद में भी काम करती है और ये अच्छी तरह से अपना कंट्रोल करके दिखाती है। और इसकी डोज है वो लगभग सभी फसलों के अंदर सेम होती है। उसका जो खर्चा है वो लगभग छः सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से आपका खर्चा होता है। और अन्य कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स के थ्रू हमसे पूछ सकते हो। और इसी और इसी प्रकार हमारे यूट्यूब चैनल को देखते रहिए। Thank you for watching.